तो आज हम जिस मूवी को एक्सप्लेन करने वाले हैं उस मूवी का नाम है गुड हंटिंग। दरअसल ये एक एपिसोड है, लेकिन ये एपिसोड काफी ज्यादा तगड़ा है और इस सीरीज का नाम है लव डेथ एंड रोबोट। तो कहानी शुरू होती है जहां पर ये लड़का जिसका नाम होता है लियांग, लियांग के पिता प्रेत आत्माओं का शिकार करते हैं और यहाँ पर इन आत्माओं को होली जिन कहा जाता है। लियांग के पिता चाहते हैं कि वो भी उनकी तरह होली जिन का शिकार करे, इसलिए वो यहाँ पर लियांग के साथ छुपकर होली जिन का इंतजार कर रहे हैं। लियांग अपने पापा से पूछता है कि वो होली जिन कब आएगी। तब उसके पापा कहते हैं कि इस घर में एक आदमी उस होली जिन के साथ पलंग तोड़ने के लिए मरा जा रहा है, क्योंकि होली जिन ने इस आदमी को अपने अनमोल रत्न दिखाकर इसको अपने वश में कर लिया है और वो इसके साथ संभोग करने जरूर आएगी। तभी उधर पर कुछ आवाज आती है और लियांग देखता है कि वहाँ पर वो होली जिन आ चुकी है। तभी उसके पिता उसे पीछे से खींच लेते हैं और कहते हैं कि होली जिन की आंखों में कभी मत देखना, वरना वो तुम्हें भी सम्मोहित कर लेगी। अब लियांग के पापा उस होली जिन पर पीछे से वार करते हैं, पर वो चूक जाते हैं और लियांग से कहते हैं कि होली जिन के ऊपर बाल्टी में भरा हुआ मूत्र फेंक दो। पर लियांग जैसे ही वो मूत्र फेंकने जाता है, वो प्रेत आत्मा उसको बहुत ज्यादा सुंदर लगती है और वो हर लौंडे की तरह यहाँ पर पिघल जाता है और वो मूत्र नहीं फेंक पाता। और तभी उसके पापा उस मूत्र को उस होली जिन के ऊपर फेंक देते हैं और वो होली जिन अपने असली रूप में आ जाती है और वहां से भागने लगती है। लियांग के पापा रोज च्यवनप्राश खाने वालों में से होते हैं और छतों को नापते हुए उस होली जिन का पीछा करने लगते हैं और एक जगह पर हवा में उस होली जिन का हाथ काट देते हैं। वो देख लेते हैं कि उस प्रेत आत्मा की गुफा कहाँ पर है। अब उस गुफा के पास पहुंचने के बाद वो लियांग से कहते हैं कि तुम पीछे से जाओ। लियांग जैसे ही पीछे की ओर से अंदर जाता है, उसे वहां पर कुछ गिरने की आवाज आती है। वो जैसे ही वहां पर जाता है, वो देखता है कि वहां पर एक और होली जिन है। ये होली जिन उस बड़ी वाली होली जिन की लड़की होती है। इस होली जिन का नाम येन होता है। वो लियांग से कहती है कि तुम हमें क्यों मार रहे हो, हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा। लियांग येन से कहता है कि तुम्हारी माँ लोगों के अरमानों को खड़ा करके उनका शिकार करती है। अब येन लियांग से कहती है कि वो आदमी मेरी माँ से प्यार करता है, इसलिए मेरी माँ उसके पास गई थी। और एक आदमी एक होली जिन से वैसे ही प्यार कर सकता है जैसे वो एक आम औरत से करता है, और तुम भी मुझे जब से जॉनी सिंस की नजर से देख रहे थे। पर यहाँ पर लियांग की कोई भी गलती नहीं होती, क्योंकि येन बिना कपड़ों के लियांग से बहस कर रही होती है और इसीलिए बेचारे लियांग की नजरें इधर से उधर चली जाती हैं। तभी येन की माँ वहाँ पर आती है और येन से कहती है कि इस बच्चे से दूर रहो, और अचानक से लियांग के पापा पीछे से आकर उस होली जिन की गर्दन काट देते हैं, जिसको देखकर येन वहां पर छुप जाती है। लियांग के पापा लियांग से पूछते हैं कि तुमने यहाँ पर इसकी बच्ची को देखा क्या? तब लियांग अपने पापा से झूठ बोल देता है कि उसने ऐसा कुछ नहीं देखा और लियांग येन को अपने पापा से बचा लेता है। अब इस बात को 5 साल बीत जाते हैं और लियांग के पिता का च्यवनप्राश खत्म हो जाता है, जिसकी वजह से उनका राम नाम सत्य हो जाता है। अब लियांग KFC की बकेट लेकर येन से मिलने जाता है। येन अपनी माँ की मौत के लिए लियांग को बिल्कुल भी दोषी नहीं मानती। येन एक और बात नहीं मानती, जो कि है सही से कपड़े पहनना, क्योंकि हर समय येन के अनमोल रत्न साफ साफ दिखते हैं, पर हमारा लियांग काफी ज्यादा सख्त होता है। लियांग येन से पूछता है कि शिकार कैसा चल रहा है। तब येन उसको बताती है कि पक्की रोडों और मशीनों से निकलने वाले धुएं की वजह से उसका जादू अब काम नहीं करता और वो रूप नहीं बदल पाती।
अब लियांग येन को बताता है कि वो गांव छोड़कर कहीं और जा रहा है और लियांग आ जाता है हांगकांग। लियांग हांगकांग में 5 साल में ट्रेन के सभी पुर्जों को काफी अच्छे से समझ लेता है और अपने काम में काफी ज्यादा एक्सपर्ट हो जाता है। अब एक बार लियांग कहीं जा रहा होता है, तभी वो देखता है ऊपर कुछ आदमी किसी लड़की को अपनी हवस का शिकार बनाना चाहते हैं और हमारा लियांग वहां पर साउथ के हीरो की तरह पहुंच जाता है और जब वो उस लड़की को देखता है तो उसे पता लगता है ये तो येन है। लियांग उन आदमियों से कहता है कि जो डंडा तुम येन की टांगों में लगा रहे थे उसी डंडे से मैं तुम्हारे अंडे फोड़ दूंगा। ये सुनकर वो तीनों वहां से चले जाते हैं क्योंकि उन्हें अपने अंडे प्यारे होते हैं। आखिर किसको अपने अंडे प्यारे नहीं होते। लियांग येन से पूछता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। तब येन उसको बताती है कि मैं यहाँ पर लोगों की प्यास बुझाती हूँ क्योंकि मेरा जादू बिल्कुल भी काम नहीं करता, बिल्कुल तुम्हारे पप्पू की तरह। अब लियांग जिस भी मशीन को देखता वो उसके बारे में अपनी कॉपी में लिख लेता था और लियांग का इंटरेस्ट ट्रेन से ऑटोमेटा पे आ जाता है और वो घर पर इसकी काफी ज्यादा प्रैक्टिस करता है और कई ऑटोमेटिक मशीन भी बनाता है और काफी मेहनत के बाद लियांग हमारा ऑटोमेटा में भी एक्सपर्ट हो जाता है। अब काफी दिनों बाद येन लियांग के पास अपनी परेशानी लेकर आती है। वो लियांग को बताते हैं कि कुछ दिनों तक एक गवर्नर उसका क्लाइंट था, वो उसको पैसे पूरे देता पर करता कुछ नहीं था, जिससे ये उनको लगता है कि गवर्नर को अपने पप्पू का इस्तेमाल करना नहीं आता। पर गवर्नर बहुत ज्यादा चालू इंसान होता है और एक दिन ये इनको धोखे से बेहोश करके ये इनको पूरी तरीके से मशीनें बदलवा देता है। और यहाँ पर ये इनको पता लगता है कि गवर्नर का पप्पू मशीनों से उत्तेजित होता था, इसलिए वो उसको पूरा मशीनें बदल देता है और उसे मशीनें बदलने के बाद उसके साथ काफी ज्यादा संभोग करता है। पर एक बार ये उसको मना कर देती है, जिसके बाद गवर्नर काफी ज्यादा भड़क जाता है और उसको मारने लगता है और अब येन का भी पारा हाई हो जाता है और वो उस गवर्नर को मार देती है। अब येन की इस हालत को देखकर लियांग के रोंगटे खड़े हो जाते हैं क्योंकि और कुछ तो खड़ा होने नहीं वाला। अब येन चाहती है वो उन सभी आदमियों का शिकार करे जिन्होंने उस पर जुर्म किया और जो लड़कियों पर जुर्म करते हैं। लियांग येन से कहता है कि मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा क्योंकि लियांग रहता है हमारा मशीनों का एक्सपर्ट और वो येन को पूरा अपडेट कर देता है और उसको काफी ज्यादा ताकतवर बना देता है। काश वो अपनी किसी और चीज को भी ताकतवर बना सकता। अब येन हो जाती है पूरी तरीके से शिकार करने के लिए तैयार और वो जाते जाते लियांग को सिर्फ एक ताली देकर जाती है। मतलब हमारे लौंडे ने इतनी मेहनत करी, उसका इनाम सिर्फ ताली, और हमें यहाँ पर लियांग के लिए काफी ज्यादा बुरा लगता है। अब येन अपना रूप बदलकर शिकार करना शुरू कर देती है और यहीं पर यह एपिसोड the and हो जाता है। तो आपको कहानी कैसी लगी comment में जरूर बताना और अगर आप चाहते हो उस एपिसोड का दूसरा पार्ट तो आप वो भी comment में लिख सकते हो। और ऐसी अद्भुत और संस्कारी मूवी के लिए फिल्मी सिग्मा को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और अगर आप चाहो तो अपने समय का बहुमूल्य हिस्सा निकालकर ये साइड वाली वीडियो को भी देख सकते हो।